हेलो बच्चों, तो आज हम फर्स्ट लेसन का सबसे इम्पॉर्टेंट जो क्वेश्चन है वो स्टडी करने वाले हैं, parallel axes theorem. और इसी लेक्चर में हम perpendicular axes theorem भी कवर करेंगे। तो parallel axes theorem का जो स्टेटमेंट है बच्चों आपको लर्न करना है। तो लर्न करने के लिए आपको सिर्फ ये एक फॉर्मूला याद रखना है, इस फॉर्मूले से ही आप उसको लर्न कर पाओगे। तो क्या फॉर्मूला है बच्चों? I O is equal to I C plus M H square. I O, O मतलब बच्चों हमने देखो यहाँ पे एक रिजिड बॉडी लिए, ओ बोले तो एक एनी कोई भी पॉइंट है, C means centre of mass वाला पॉइंट। तो इसमें से जो हमारी एक्सिस पास हो रही है, एक्सिस ऑफ रोटेशन, तो इसका जो moment of inertia आएगा वो एनी पॉइंट वाला होगा जो हमें निकालना है। और सी में से जो एक्सिस पास हो रही है उसका जो moment of inertia होगा वो अबाउट सेंटर ऑफ मास होगा। और एम जो है बच्चों वो इस बॉडी का टोटल मास है। एच जो है ये दो एक्सिस के बीच का परपेंडिकुलर डिस्टेंस है। तो कैसा आप पढ़ोगे इसको कि moment of inertia about any axis, moment of inertia about any axis ये इक्वल टू है, is equal to, देखो बीच में प्लस है तो सम ऑफ किस किस की sum, sum of moment of inertia about an axis जो पासिंग थ्रू कहां से हो रही है, centre, and parallel to given axis. हमारे एक्सिस को वो पैरेलल भी है, पासिंग थ्रू सेंटर है, सेंटर ऑफ मास है। एंड और, और क्या है इसमें दो चीजें हैं, product of mass of the object और square of distance between them, them मतलब टू एक्सिस। तो देखो बच्चों फिर से कैसा पढ़ेंगे इसको कि moment of inertia about any axis is equal to sum of moment of inertia about an axis passing through centre of mass and parallel to given axis and product of mass of object and square of distance between two axes. देखो बच्चों ये स्टेटमेंट है, आपको ये ट्रिक्स बेस याद रखना है। और अब हमें प्रूफ करना है parallel axes theorem. तो प्रूफ के लिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, एक हम पॉइंट एलिमेंट यहाँ पे मास का पी पॉइंट कंसिडर किए जिसका मास डीएम है, पूरे बॉडी का मास कैपिटल एम है। हमने एक एलिमेंट कंसिडर की है जिसका मास डीएम है। अब बच्चों हमें moment of inertia निकालना है दोनों एक्सिस का। आपको पता है moment of inertia निकालने के लिए हमें एक्सिस पता होना चाहिए, डिस्टेंस पता होना चाहिए और मास। तो एक्सिस हमारी ये लेंगे हम सेंटर ऑफ मास में से पास होने वाली, और मास क्या है इसका डीएम है। अब चाहिए हमें डिस्टेंस, तो मैं डिस्टेंस के लिए इसे ज्वाइन कर रहा हूँ, तो हमारा डिस्टेंस हो गया बच्चों सीपी। ओके, तो इसका moment of inertia कौन से एक्सिस से, ए सी बी से। तो M I of object, M I means moment of inertia of object about the axis A C B is I C मतलब moment of inertia is equal to distance square CP square into mass. तो moment of inertia का जनरल फार्मूला है बच्चों क्या है आपको पता होना चाहिए, I is equal to M R square, mass into distance square. वो समेशन है, वो चीजें है सारी जो हम एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।
तो बच्चों M R square, mass into distance square, ये पूरा होल बॉडी का होता है। और हमने क्या लिया, यहाँ पे एक एलिमेंट लिया और हमें पूरी बॉडी का चाहिए, तो इस प्रोसेस में आपको यहाँ करना है इंटीग्रेशन। तो हमने बच्चों यहाँ कर दिया इंटीग्रेशन, तो integration C P square into हो गया हमारा डी एम। अब बच्चों ऐसे ही moment of inertia निकालना है ये वाले एक्सिस से, तो इसका डिस्टेंस हो जाएगा आपका ये वाला ओ पी। तो हम यहाँ लिख देंगे M I of object about the axis, क्या नाम है बच्चों एक्सिस का, A C B, about the axis A C B is क्या हो जाएगा, ए मतलब आई अब ओ है, I O is equal to हो रहा है इंटीग्रेशन, डिस्टेंस क्या है बच्चों ओ पी, तो हो जाएगा O P square D M. ये आ गया बच्चों आपका दूसरा moment of inertia. अब बच्चों आपको याद क्या रखना है, याद आपको ये रखना है कि अब हमें क्या करना है, हमें इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगाना है इस ट्रायंगल में, अभी ट्रायंगल बनाना है उसको, और ये ओ पी स्क्वायर की वैल्यू फाइंड करना है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे पी पॉइंट से और सी पॉइंट से लाके उसको यहाँ जोड़ देंगे और इसको नाम दे देंगे हम डी। ठीक है, अब यहाँ पे बच्चों एक ट्रायंगल बन गया ओ पी डी, ये वाला। तो O P D, O P D में हम पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे इन ट्रायंगल ओ पी डी में by P G T means Pythagoras theorem. तो पी जी टी लगा देंगे हम ओ पी डी में, तो क्या होगा बच्चों, hypotenuse O P square is equal to one side हो रही है हमारी O D, O D square plus another side हो रही है हमारी पी डी, तो पी डी का स्क्वायर। तो बच्चों ध्यान से देखो, ये जो ओ डी है ना, ये ओ सी प्लस सी डी है, जो ओ डी है ना ये ओ सी प्लस सी डी दोनों की एडिशन है। तो हम यहाँ ओ डी के जगह लिख सकते हैं ओ सी प्लस सी डी का होल स्क्वायर और प्लस है हमारा पी डी का स्क्वायर। ये बच्चों वैल्यू बन गई ओ पी स्क्वायर की। अब आगे बढ़ो, अब यहाँ पे आपको एक फॉर्मूला लगाना है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। ये टर्म को ए कंसिडर करना है, ये टर्म को बी कंसिडर करना है। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होगा बच्चों, तो ए स्क्वायर आपको पता होना चाहिए, यहाँ लिख लेंगे हम क्या फॉर्मूला है, ए प्लस बी का whole square, A square plus twice A B plus B square. चलो अप्लाई करो, तो ए स्क्वायर के लिए इसका स्क्वायर क्या होगा, O C square plus two A into B, O C into C D और प्लस सी डी स्क्वायर। ठीक है, A square plus two A B plus B square और प्लस बच्चों ये है हमारा पी डी का स्क्वायर। अब देखो जादू देखना, ये वाली टर्म गायब करेंगे हम। इसके लिए बच्चों हम क्या करेंगे, इस छोटे ट्रायंगल में भी पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे। तो इस छोटे ट्रायंगल में अगर आप पाइथागोरस थ्योरम लगाओ तो इसका हाइपोटेनस बन रहा है सीपी। तो क्या होगा, CP square is equal to C D square plus P D square. तो हम लिख देंगे यहाँ पे ये जो टर्म है ना, इसके जगह हम डायरेक्टली क्या लिखने वाले हैं, हम लिखेंगे O P square is equal to O C square plus twice O C into C D plus मैंने लिख दिया हूँ सी पी स्क्वायर। इसके जगह क्या आ गया, ये टर्म की जगह आ गया सी पी स्क्वायर। क्यों आया, तो आप रीजन मेंशन कर सकते हो सिंस कि सी पी स्क्वायर बोले तो ही C D square plus P D square. कहाँ से आया, तो इस छोटे ट्रायंगल में लगा दी हमने पाइथागोरस थ्योरम। अब बच्चों ये जो ओ पी स्क्वायर की वैल्यू है ना वो यहाँ पे पुटअप कर दो, तो क्या हो जाएगा फिर अपना, therefore I O is equal to integration O P square plus नहीं sorry O C square plus two O C into C D plus C P square और वो डी एम जैसे कि वैसे। हुआ क्या बच्चों, सिर्फ यहाँ पे जो ओ पी स्क्वायर ना उसकी वैल्यू हमने ये वाली पुटअप कर दी है। अब इंटीग्रेशन और डी एम से हर टर्म को मल्टीप्लाई करो। क्या करना है, इंटीग्रेशन और डी एम से हर एक एक टर्म को मल्टीप्लाई करना है, ये टर्म वन, टर्म सेकेंड और टर्म थर्ड को। तो बच्चों ये हो जाएगा I O is equal to integration O C square D M plus integration two O C into C D D M और plus integration C P square D M. देख लो बच्चों क्या किया, दो moment of inertia निकाला, इस ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई किया हमने। पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करने के बाद ये जो साइड ओडी थी वो ओडी साइड मीन्स क्या थी, ओसी प्लस सी डी। ये जो ओडी था वो था ओसी प्लस सी डी, इसमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला अप्लाई किए, और ये जो C D square plus P D square था वो हमारा हुआ सी पी स्क्वायर। ये छोटे ट्रायंगल में पाइथागोरस थ्योरम लगा के। अब बच्चों हमने क्या किया, ये जो ओपी स्क्वायर की वैल्यू है ये यहाँ पे पुटअप कर दिया, इंटीग्रेशन और डीएम एज इट इज। और अब हमने क्या किया, इंटीग्रेशन और डीएम को सेपरेट सेपरेट किया। अब जो वैल्यूज आपको पता है वो पुटअप कर दो। तो ओसी की वैल्यू क्या है बच्चों, देखो यहाँ पे ओसी की वैल्यू है एच, तो यहाँ पुटअप करेंगे हम एच, तो हमें मिल जाएगा integration H square D M plus integration two, O C की वैल्यू है H, C D as it is into D M plus, अब integration C P square D M का है बच्चों, देखो यहाँ पे integration C P square D M, तो integration C P square D M की जगह हम लिख सकते हैं आई सी। चलो अब बच्चों क्या करना है, एच स्क्वायर बाहर निकालना है, तो आप क्या करोगे, H square integration D M plus two H को बाहर निकाल दो, सी डी इंटू डी एम और प्लस आई सी। अब बच्चों क्या करना है आपको, अब आपको एक चीज याद रखना है कि but integration of D M, small mass का इंटीग्रेशन होता है टोटल मास, और integration C D D M is equal to है जीरो। अब आप बताओगे कि सी डी डी एम जीरो कैसे हुआ, तो सी डी ये जो डिस्टेंस है बच्चों ये सेंटर ऑफ मास के पास से डिस्टेंस है, और सेंटर ऑफ मास के पास का जो डिस्टेंस है उसकी अगर आप अल्जेब्रिक सम करोगे तो वो अल्जेब्रिक सम जीरो आएंगे। अभी दोनों वैल्यू पुटअप कर दो, तो आपको क्या करना है, I O is equal to H square capital M plus ये जीरो आई तो zero multiply by anything thing, ये भी पूरी वैल्यू क्या हो जाएंगी जीरो प्लस आई सी।
तो हम इससे एज इट इज लिख देंगे I O is equal to, पहले लिखेंगे आई सी, फिर लिखेंगे एम एच स्क्वेयर, और ये बच्चों हमारा हो गया प्रूफ। देख लो बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट बना लो आप। इस तरह आपको ये डेरिवेशन लिखना है। अब हम देखेंगे बच्चों Perpendicular Axes Theorem. तो Perpendicular Axes Theorem, तो बच्चों इसका भी स्टेटमेंट याद करने के लिए आपको एक ट्रिक्स दी है, उसके थ्रू आप याद कर लेना। बच्चों तीन एक्सिस होंगे, कितने एक्सिस? तीन एक्सिस। देखो बच्चों मेरे पास तीन पेन है, तीन एक्सिस कैसे होंगे आपको बता रहा हूँ बच्चों, ध्यान रखना। अब ये तीन एक्सिस है, इसमें देखो बच्चों ये जो ब्लैक वाला है ना, ये एक प्लेन है, मेरा हाथ बोले तो एक प्लेन है लैमिनर बॉडी का। तो इसके जो, इसका जो प्लेन है बच्चों, ये दोनों भी प्लेन के ऊपर है, इन दी प्लेन है ये दोनों। और ये प्लेन को क्या हो गया, परपेंडिकुलर। देखो अब कौन प्लेन को परपेंडिकुलर हो गया, ये वाला, और ये दोनों भी प्लेन में। अब कौन सा हो गया, ये वाला परपेंडिकुलर हो गया, ये दोनों प्लेन में। तो बच्चों Perpendicular Axes Theorem में तीन एक्सिस होंगे, जो दोनों प्लेन को पैरेलल होंगे उनकी एडिशन इज इक्वल टू जो होगा परपेंडिकुलर। तो नाम ही है परपेंडिकुलर, कौन सा कूलर, तो परपेंडिकुलर। तो बच्चों याद क्या रखना है आपको कि जो भी लैमिनर ऑब्जेक्ट को परपेंडिकुलर होगा उसका moment of inertia, यहाँ पे कौन है परपेंडिकुलर, जेड। तो जेड का moment of inertia होगा, ये दोनों जो म्यूचुअली परपेंडिकुलर है वन लैमिनर प्लेन जो ऑब्जेक्ट है उसके प्लेन में है, तो इनके एडिशन इज इक्वल टू ये होगा। और ये जो तीनों भी एक्सिस है बच्चों ये म्यूचुअली परपेंडिकुलर है, देख लो तीनों भी म्यूचुअली परपेंडिकुलर है कि नहीं है। देखो ये भी एंगल 90 है, ये भी एंगल 90 है और ये भी एंगल 90 है, तो इसको बोला जाता है म्यूचुअली परपेंडिकुलर। तो बच्चों स्टेटमेंट देख लो आप, the moment of inertia of laminar object about an axis perpendicular to its plane, मतलब जो परपेंडिकुलर प्लेन को वो क्या है, is the sum of, किसकी सम है, moment of inertia of two mutually perpendicular axis in its plane, important है। और ऑल थ्री एक्सिस, तीनों भी एक्सिस क्या है, कॉन्करेंट है, अभी आपको बताया। तो Z, I Z is equal to I X plus I Y, ये हमको प्रूफ करना है। तो हमने एक लैमिनर ऑब्जेक्ट ले लिया, उसमें हमने क्या किया बच्चों, तो लैमिनर ऑब्जेक्ट ले लिया हमने, ये लैमिनर ऑब्जेक्ट है हमारा ये वाला, इसमें एक पॉइंट एलिमेंट ले लिया पी, जिसका मास डी एम है। तो बच्चों ये डी एम से हम ओ का डिस्टेंस कंसिडर करेंगे स्मॉल are, और यहाँ पे मैंने दो परपेंडिकुलर निकाल लिया है, पी से एक एन और पी से एक एम। तो देखो बच्चों ये एक्स एक्सिस वाला है, तो ये जो डिस्टेंस है मैं कंसिडर कर रहा हूँ एक्स, तो ये भी एक्स, ये भी एक्स, और ये वाई एक्सिस वाला है तो ये डिस्टेंस मैं वाई बोल रहा हूँ बच्चों, और ये भी वाई। आपको भी एक्सिस ऐसे ही लिखना है, यहाँ पे एक्स लिख दें, यहाँ वाई और यहाँ जेड।
अब कोई बच्चा बोलेंगे नहीं मुझे नहीं लिखना ऐसा, तो मत लिखो। आप यहाँ पे एक्स लिखोगे और यहाँ जेड लिखोगे तो फिर आप क्या होगा, फिर I X is equal to I Z plus I Y होगा। फिर फिर मत कहना कि ये क्यों बदल गया। चलो तो बच्चों अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले एम आई निकालेंगे। एकदम सिंपल वे में इसका प्रूफ आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हमने मास एलिमेंट कंसीडर किया, हमको तीनों भी एक्सिस पे एम आई निकालना है। तो पहले निकाले M I of object about X axis. तो moment of inertia का फॉर्मूला है मास इंटू डिस्टेंस का स्क्वायर। तो आई एक्स, मास तो डी एम ही होगा बच्चों। अब एक्स एक्सिस से जो ये है एक्स एक्सिस और इसके पास ये जो डिस्टेंस है कितना है वाई, तो इसलिए मैंने लिख दिया Y square D M. Small element है और स्मॉल एलिमेंट से पूरा निकालना है तो हमें करना है इंटीग्रेशन। चलो सारे होशियार बच्चे बताओ, जैसे हमने एक्स एक्सिस के लिए निकाला है अब वाई एक्सिस के लिए क्या होगा, जल्द से जल्द बताओ बच्चों क्या होगा। M I of the object, पता है मुझे आपका आंसर आ गया, फिर भी हमें लिखना है वाई एक्सिस क्या होगा बच्चों, I Y is equal to integration. चलो बताओ वाई एक्सिस के पास से डिस्टेंस कितना है एक्स, तो इसका स्क्वायर और हमारा डी एम। चलो आ गया। चलो सारे होशियार बच्चों अब हमें इस जेड एक्सिस के पास से आप बताओ, बताओ तो M I of the object about Z axis is, चलो बताओ I Z is equal to integration, Z axis से जो डिस्टेंस है वो है हमारा आर, तो ये हो जाएगा आर स्क्वायर डी एम। अब बच्चों यहाँ पे ही सारा हमारा कंसेप्ट है कि हमें क्या करना है, प्रूफ करना है। तो ये आर स्क्वायर की वैल्यू हमको पहले फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे, आप इस ट्रायंगल में देख लो, इस ट्रायंगल में आपको पीजीटी लगा के वो निकालना है। तो इन ट्रायंगल कौन सा है, आप ये भी लो या ये लो, दो में से कोई भी। हम लेंगे O N P, O N P by P G T. क्या हो जाएगा बच्चों, हाइपोटेनस 90 के सामने का मीन्स ओ पी, मतलब बच्चों हो जाएगा R square hypotenuse is equal to one side plus another side का स्क्वायर, तो X square plus Y square. तो बच्चों यहाँ पे जहाँ आर है वहां पुटअप कर दो, X square plus Y square आपका डेरिवेशन बन जाएगा। I Z is equal to integration X square plus Y square D M. चलो अब ये इंटीग्रेशन डी एम से हर स्टेप को मल्टीप्लाई करो तो हमें मिलेगा integration X square D M plus integration Y square D M. तो बच्चों हो जाओ खुश, आगे हमारा आंसर। तो एक्स स्क्वायर डी एम क्या है हमारे पास, एक्स स्क्वायर डी एम है हमारे पास आई वाई, तो ये आ गया I Y plus Y square D M हमारे पास क्या है आई एक्स, तो ये आ गया हमारा आई एक्स, ये आई वाई है। चलो तो ये हो गया हमारा प्रूफ। आप इसको इस तरह भी लिख सकते हैं, पहले आई एक्स लिख दो फिर आप आई वाई लिख दो। तो ये हो गया बच्चों हमारा perpendicular axis theorem proof. अब स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, मिलते हैं फिर।